आज के इस वीडियो लेक्चर में सुस्वर ध्वनि यानी मेलोडियस साउंड को एकदम बेहतर तरीकों से समझेंगे, ठीक है। सुस्वर ध्वनि, सुस्वर का अगर मतलब देखा जाए तो सुरीली, प्रिय, सुहावना, आकर्षक, मधुर, अच्छा, प्यारा, मीठा। और ध्वनि का मतलब देखा जाए तो आवाज़ होता है, किसी चीज़ का आवाज़, ठीक है। तो इसको परिभाषित ऐसे कर सकते हैं, सुरीली ध्वनि को सुस्वर ध्वनि कहा जाता है, प्रिय ध्वनि को सुस्वर ध्वनि कहा जाता है, सुहावना ध्वनि को सुस्वर ध्वनि कहा जाता है, आकर्षक मधुर ध्वनि को सुस्वर ध्वनि कहा जाता है, अच्छा प्यारा मीठा ध्वनि को सुस्वर ध्वनि कहा जाता है। आप इसे अपने तरीकों से परिभाषित कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पर लिख भी रखा है, जो ध्वनि सुनने में अच्छा लगता है उसे ही सुस्वर ध्वनि कहा जाता है, ठीक है। यह भी लिख रखा है, जिस ध्वनि को सुनने से आनंद मिलता है, राहत मिलता है, उसी को सुस्वर ध्वनि कहा जाता है, ठीक है। इसको इस तरह भी कर सकते हैं, वह ध्वनि जो कानों को सुखद लगती है, एकदम बेहतर लगती है, आरामदायक लगती है, उसी को कहा जाता है सुस्वर ध्वनि, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा, ठीक है। सुस्वर ध्वनि का अगर इंग्लिश देखा जाए तो melodious sound, sweet sound, pleasant sound, harmonious sound और यूफोनिक साउंड होता है, ठीक है। यदि आप किसी पंछी के गाने के बारे में बात कर रहे हैं तो आप स्वीट साउंड या मेलोडियस साउंड का उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। यदि आप संगीत वाद्य यंत्र के बारे में बात कर रहे हैं तो आप प्लेजेंट साउंड या हारमोनियस साउंड का उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। यदि आप किसी व्यक्ति की आवाज़ के बारे में बात कर रहे हैं तो आप यूफोनिक साउंड का उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। मुझे आशा है कि जो कुछ भी बताया हूँ आसानी से समझ आ गई होगी, ठीक है। सुस्वर ध्वनि को आप लवली साउंड या nice sound, good sound English कर सकते हैं, ठीक है। कोई दिक्कत तो चलिए फिर मिलते हैं एक और नए दिन नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।